हमारे टेरिस गार्डन पे बहुत ही सुंदर सुंदर बहुत सारा टमाटर हुआ है और उनमें से ही कुछ टमाटर पक चुका है। देखिए एकदम चेरी टमाटर की तरह है, उससे थोड़ा सा बड़ा है, दिखने में बहुत ही सुंदर और क्यूट लग रहा है। तो इससे आज हम बनाएंगे बहुत ही चटपटी सी टमाटर की चटनी, क्योंकि आज हमें टमाटर की चटनी खाने की क्रेविंग हो रही है। तो हम क्या करेंगे ना, गैस जलाकर जाली रखेंगे और इसके ऊपर ये क्यूट सा टमाटर रख देंगे और इसे हम पका लेंगे। इसे जला देंगे और भुना देंगे। जल भुन जाएगा तो बहुत ही टेस्ट इसमें से देने लगेगा। और एक लहसुन हम गोटा डाल दे रहे हैं और चार से पाँच हरी मिर्च। हमें टमाटर की चटनी थोड़ी तीखी चटपटी सी खाना बहुत पसंद है। आपको थोड़ा कम तीखा पसंद है तो आप थोड़ा कम मिर्च डाल दीजिएगा। और इसे अच्छी तरीके से हमें पका लेना है। जब तक ये पकता है ना तब तक हम क्या करते हैं, अपने ये मिर्च जो है इसे निकाल ले रहे हैं और जो नहीं भुना है ना उसे हम भून ले रहे हैं। और ये देखिए टमाटर को अलट पलट दे रहे हैं ताकि दोनों साइड से भी पकना होगा इसे। एक साइड से पक जाएगा और एक साइड से नहीं पकेगा तो थोड़ा कच्चा हो जाएगा ना जी। तो इसलिए हमने, और जो टमाटर पका है उसे हम तो नीचे उतार लेंगे और जो नहीं पका उसे और पकने देंगे और जो पक गया है उसे हम ठंडे ठंडे पानी में डाल दे रहे हैं। इससे इसका स्किन बहुत आसानी से छूट जाता है और स्किन को हम निकाल दे रहे हैं। इसका जो ऊपर का ये स्किन है इसे हम निकाल ले रहे हैं। ये जल चुका है तो हमें नहीं चाहिए और इसे हम अच्छी तरीके से निकाल लिए हैं, देख रहे हैं आप। तो बस इसे हमें ना कोई भी हम्बल में डालकर नहीं ये करना है और ना ही मिक्सी में डालना है, इसे चाकू के हेल्प से काटना है। हमें थोड़ा मोटा मोटा रहेगा ना तो चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। और इसका चटनी बता रहे हैं आपको, ये देसी टमाटर है तो खट्टा होगा, मीठा होगा और तीखा भी होगा, क्योंकि हम डाल रहे हैं हरी मिर्च और इसे पका कर डाल रहे हैं। आप कच्चा हरी मिर्च डालेंगे तो उसका स्वाद अलग होता है और पका कर डालेंगे तो उसका स्वाद बहुत ही टेस्टी होता है। एक बार आप बना कर देखिए, बहुत ही मज़ा आता है। और इसमें डालेंगे अपना ये लहसुन को जिसे मैंने पका लिया है, ये भी पका हुआ डालेंगे, कच्चा नहीं डालेंगे, क्योंकि हम कोई भी चीज़ आज कच्चा डालने वाले हैं नहीं। एक चीज़ कच्चा डालेंगे वो है प्याज, क्योंकि प्याज पका कर डालेंगे तो स्वाद पता नहीं कैसा आएगा और प्याज कच्चा ही अच्छा लगता है। तो बस प्याज को बारीकी से चॉप किया है, डाल दे रहे हैं और lemon juice डाल दे रहे हैं और साथ में हम यहाँ पे डाल दे रहे हैं वन टेबलस्पून सरसों का तेल। हाँ जी, टमाटर की चटनी में सरसों का तेल बहुत ही अच्छा लगता है। और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। ये हमारा टमाटर का चटनी रेडी हो गया। आप देखिए कितना ये बहुत ही टेस्टी लग रहा है, अभी से ही हमारे मुंह में पानी आ रहा है, खाने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो आप लोग भी अपने घर में बनाइए और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए।
तो आप लोग जाइए tamatar ki chutney बनाने और हम तो चले खाने। दाल, चावल और आलू का भरता हो और tamatar ki chutney बहुत ही टेस्टी लगता है। ये तो हमारा फेवरेट फ़ूड है।